Hello students, good morning. आज इस वीडियो में हम विज्ञान के पार्ट पाँच के अभ्यास प्रश्न सॉल्व करेंगे। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले दिया हुआ है का नंबर पर सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। बच्चों यहाँ पर तीन ऑप्शन दिए गए हैं, जो सही ऑप्शन होगा उस पर हम राइट का निशान लगा देंगे। तो पहला प्रश्न है, प्रत्येक पक्षी के शरीर में शरीर के मुख्यतः कितने भाग होते हैं? नंबर एक दो, नंबर दो तीन, नंबर तीन चार। ठीक है बच्चों, तो पक्षी के कितने शरीर के कितने भाग होते हैं? तीन। तो जो दूसरा ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, मजबूत तेज तथा मुड़ी हुई चोंच किस पक्षी की होती है? नंबर एक चील, नंबर दो कीवी और नंबर तीन कबूतर। तो तेज तथा मुड़ी हुई चोंच किसकी होती है बच्चों? चील की। ठीक है, तो जो पहला ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, उसके आगे हम राइट का निशान लगा देंगे। अगला प्रश्न है तीसरे नंबर पर, ऊंची उड़ान भरने वाला पक्षी कौन सा है? नंबर एक मोर, नंबर दो गरुड़, नंबर तीन कौआ। तो ऊंची उड़ान भरने वाला पक्षी कौन सा है बच्चों? गरुड़। ठीक है, जो दूसरे नंबर का ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया हुआ है प्रश्न नंबर चार, पृथ्वी पर पक्षियों की कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं? नंबर एक आठ, नंबर दो दो हजार, नंबर तीन नौ हजार। ठीक है, तो इस पर पृथ्वी पर पक्षियों की कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं बच्चों? नौ हजार। तो जो तीसरे नंबर का ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। अगला है पांचवें नंबर पर, सबसे तेज भागने वाले पक्षी कौन सा है? नंबर एक शुतुरमुर्ग, नंबर दो सारस और नंबर तीन बतख। तो सबसे तेज भागने वाला पक्षी कौन सा है बच्चों? शुतुरमुर्ग। ठीक है, जो पहले नंबर का ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। आगे दिया हुआ है खा नंबर पर, उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो बच्चों यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, उनमें से छांटकर हमें खाली स्थानों में भरना है। पहला खाली स्थान है, पक्षियों का शरीर परों से ढका रहता है। किससे ढका रहता है बच्चों? परों से। तो इसका जो पहला खाली स्थान है उसमें परों लिख देंगे हम। दूसरा है, तोते की चोंच पैनी होती है। कैसी होती है बच्चों? घुमावदार तथा पैनी। दूसरे खाली स्थान में हम लिख देंगे घुमावदार। तीसरा खाली स्थान है, मांसाहारी पक्षियों के पंजे मजबूत, पैने तथा मुड़े हुए होते हैं। तो तीसरे खाली स्थान में हम क्या भरेंगे बच्चों? पैने। अगला है चौथे नंबर पर, शुतुरमुर्ग ना उड़ने वाला पक्षी है। तो बच्चों कौन सा पक्षी नहीं उड़ पाता है? शुतुरमुर्ग। ठीक है, तो चौथे खाली स्थान में हम लिखेंगे शुतुरमुर्ग। पांचवा है, गौरैया की चोंच छोटी एवं कठोर होती है। ठीक है, तो पांचवें नंबर पर हम क्या लिख देंगे बच्चों? कठोर।
आगे दिया हुआ है ग नंबर पर, सही कथन के सामने सही का तथा गलत कथन के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। पहला प्रश्न है इसमें, अबाबील चिड़िया की चोंच छोटी एवं चौड़ी होती है। तो ये सही है बच्चों, इसके आगे हम राइट का निशान लगाएंगे। अगला है, मुर्गी के पंजे के में पीछे की ओर तीन उंगलियां होती हैं। तो बच्चों ये तो गलत है, पीछे की ओर नहीं आगे की ओर होती हैं, ठीक है। तो इसके आगे हम क्रॉस का निशान लगाएंगे। अगला प्रश्न है तीसरा, जल में तैरने वाले पक्षियों के पंजे झिल्लीदार होते हैं। तो ये भी सही है बच्चों, इसके आगे भी हम राइट का निशान लगाएंगे। अगला है, पक्षियों को हवा में उड़ते समय दिशा बदलने में पूंछ सहायता करती है। तो बच्चों ये सही है, इसके आगे हमने क्रॉस लगा दिया है, तो आप इस पर राइट का निशान लगाएंगे, ठीक है। अगला है, बतख की चोंच के किनारे पर छलनी जैसे छिद्र, छोटे छोटे छिद्र होते हैं। तो बच्चों ये भी सही है, इसके आगे भी हम राइट का निशान लगाएंगे। आगे चलते हैं, घ नंबर पर दिया हुआ है, निम्नलिखित के दो दो उदाहरण लिखिए। तो यहाँ पर कुछ प्रश्न हैं, उनके हमें दो दो उदाहरण लिखना है। पहला प्रश्न है, वृक्षों पर चढ़ने वाले पक्षी। तो वृक्ष पर चढ़ने वाले पक्षी कौन कौन से होते हैं? तोता और कठफोड़वा, ठीक है। अगला है दूसरा, मिट्टी खुरचने वाले पक्षी। तो मिट्टी खुरचने वाले पक्षी कौन कौन से होते हैं बच्चों? मुर्गी और तीतर, ठीक है। अगला है तीसरे नंबर पर, लंबी उड़ान भरने वाले पक्षी। लंबी उड़ान भरने वाले पक्षियों में क्या कौन कौन से आ जाएंगे? बाज और चील, ठीक है बच्चों। चौथे नंबर का प्रश्न है, उड़ान ना उड़ने वाले पक्षी। ना उड़ने वाले पक्षी कौन कौन से हैं? ईमो और कीवी, ठीक है बच्चों। ये हमारे दो दो उदाहरण लिखने थे, वो कंप्लीट हो गए हैं। आगे दिया हुआ है अड़ा नंबर पर, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो बच्चों इसके लिए हम अगले पेज पर चलेंगे। पहला प्रश्न है, पक्षियों के लिए चोंच क्यों आवश्यक है? तो इसका उत्तर होगा बच्चों, पक्षी चोंच की सहायता से भोजन ग्रहण करते हैं तथा शत्रुओं से अपनी रक्षा करते हैं एवं अपने रहने के लिए घोंसला बनाते हैं। तो चोंच किस प्रकार से सहायक होती है बच्चों? पक्षी चोंच की सहायता से भोजन ग्रहण करते हैं तथा शत्रुओं से अपनी रक्षा करते हैं एवं अपने रहने के लिए घोंसला बनाते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, अपराघात किसे कहते हैं बताइए। उत्तर होगा, उड़ान भरने के लिए पक्षी सबसे पहले पंखों को ऊपर की ओर ले जाते हैं। पंखों की इस गति को अपराघात कहते हैं, ठीक है बच्चों।
अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर तीन, पतली एवं लंबी चोंच किस पक्षी की होती है बताइए। तो इसका उत्तर होगा बच्चों, पतली एवं लंबी चोंच हुदहुद पक्षी की होती है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर चार, जल में तैरने वाले पक्षियों के पंजे कैसे होते हैं? तो इसका उत्तर होगा बच्चों, जल में तैरने वाले पक्षियों के पंजे झिल्लीदार होते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, वृक्षों पर चढ़ने वाले तथा मिट्टी खुरदने वाले पक्षियों में कोई दो अंतर लिखिए। तो बच्चों इसका उत्तर होगा, वृक्षों पर चढ़ने वाले तथा मिट्टी खुरचने वाले पक्षियों में दो अंतर निम्न हैं। हम इसमें दो बॉक्स बनाएंगे। पहले बॉक्स में लिखा हमने वृक्षों पर चढ़ने वाले पक्षी और दूसरे में लिखा मिट्टी खुरदने वाले पक्षी। तो बच्चों वृक्ष पर चढ़ने वाले पक्षियों में हम लिखेंगे, इन पक्षियों के पंजे की दो अंगुलियां आगे की ओर तथा दो पीछे की ओर मुड़ी होती हैं। और इसमें लिखेंगे हम, इन पक्षियों के पंजों में तीन लंबी उंगलियां आगे तथा एक छोटी उंगली पीछे की ओर होती है। तो बच्चे जो वृक्ष पर चढ़ते हैं उन पक्षियों के पंजों की दो उंगलियां आगे और दो पीछे की ओर होती हैं और ये कैसी होती हैं, मुड़ी हुई। और मिट्टी खुरचने वाले पक्षियों के पंजों की तीन उंगलियां आगे तथा एक छोटी उंगली पीछे की ओर होती है। ठीक है, अगला पॉइंट है दूसरे नंबर पर, वृक्षों पर चढ़ने वाले पक्षी तोता, कठफोड़वा आदि होते हैं। और इसमें लिखेंगे हम मिट्टी खुरचने वाले पक्षियों में, मिट्टी खुरचने वाले पक्षी मुर्गी, तीतर, बटेर आदि होते हैं। ठीक है बच्चों, समझ में आया? ये हमारा प्रश्न नंबर पाँच कंप्लीट होता है। इसी के साथ हमारा ये चैप्टर पूरा कंप्लीट होता है। ठीक है बच्चों, अगली वीडियो में हम अगले चैप्टर के साथ मिलेंगे।